श्री राम सभी भाइयों को अभी हम आए हुए नौबतपुर के हिंदू संगठन के पास। तो नौबतपुर का इस बार जो रामनवमी शोभा यात्रा होने वाला है ना, बहुत चर्चा का विषय बना हुआ है और इस बार नौबतपुर का रामनवमी शोभा यात्रा बहुत ही खास होने वाला है। तो आइए हम इन लोगों से जानते हैं कि नौबतपुर का रामनवमी शोभा यात्रा इस बार का क्यों खास होने वाला है।
सर्वप्रथम आपके चैनल के जो भी व्यूअर हैं उन सभी को मेरा प्रणाम और सभी भाई थोड़ा सब्सक्राइब भी कर दें। इस बार राम मंदिर का निर्माण भी हुआ है तो इससे बड़ी बात हम लोग के लिए क्या हो सकती है। इसकी के कारण हम लोग इस बार बहुत ज़्यादा भव्यता के साथ इस बार रामनवमी शोभा यात्रा हर साल से भी ज़्यादा भव्यता के साथ निकाला जाएगा, जिसमें रथ नए नए कलाकार से लेकर के हर चीज़ नए चीज़ों को उसमें बढ़ाया गया है। झंडा से लेकर के हर जगह जल से लेकर के हर सुविधा को इस बार बढ़ाया गया है। और सभी सनातनी जिस तरह से जागरूक हो रहे हैं पिछले लगातार कई रामनवमी शोभा यात्रा से, तो उन लोगों को भी, क्योंकि एक हम ही हमारे मन में ही ये विचार नहीं है, उन सभी भाई जो भी नौबतपुर या जो भी संगठन से जुड़े हुए हैं उन सभी भाइयों के विचार और सहमति से ये शोभा यात्रा को भव्य बनाया जा रहा है।
तो जैसा कि आपने जाना कि रामनवमी शोभा यात्रा के लिए क्या क्या तैयारी चल रहा है, तो हमारे जो भी व्यूअर लोग हैं, नौबतपुर के जो भी जनता लोग हैं, तो वो जानना चाहते हैं कि इसका टाइमिंग क्या रहेगा, रूट क्या रहेगा।
सभी को जय श्री राम। इस रामनवमी शोभा यात्रा जो हमारा ये यात्रा है तरेत पाली मठ नौबतपुर पटना से यात्रा दोपहर दो बजे प्रस्थान करेगी। उसके पश्चात ये यात्रा जो है नौबतपुर बाज़ार होते हुए नौबतपुर लख बाज़ार और नौबतपुर लख बाज़ार छोटी टैंगरेला से पुनः लख बाज़ार से वापसी यहाँ नौबतपुर आती है और स्नेही टोला स्नेही टोला से यात्रा जो है वापसी करके सायकाल में नौबतपुर देवी मंदिर में माता जी की भव्य आरती होती है, जिसमें भी सैकड़ों सनातनी उपस्थित रहते हैं। उसके पश्चात जो है यात्रा पुनः तरेतपाली मठ को चली जाती है।
तो जैसा कि आपने जाना कि रूट क्या होने वाला है, और एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा अभी ये नौबतपुर में चर्चा का विषय बना हुआ है, या पटना में भी लोग ये देख रहे हैं तो क्वेश्चनिंग करते हैं कि आप रामनवमी शोभा यात्रा का कार्ड बहुत जगह चढ़ाया जा रहा है, जैसे बाबा बिटेश्वर नाथ, बाबा धाम, वन देवी और भी बहुत सारे जगह कार्ड को चढ़ाया जा रहा है। तो इसका क्या उपदेश है, आप जनता को क्या इससे उपदेश देना चाहते हैं?
देखिए, जब भी हमारे यहाँ कोई भी शुभ कार्य होता है, हिंदू रीति रिवाज के अनुसार हमारे घर में या कहीं भी कुछ होता है, तो हम सभी सभी देवी देवताओं के मंदिर है, स्थान है, वहाँ जाकर कार्ड चढ़ाते हैं। तो ये हम लोगों ने एक बात की और एक प्रयास किया कि क्यों ना हम लोग अगर नौबतपुर में रामनवमी शोभा यात्रा हो रहा है और वो भी हो रहा है, तो ले करके हम क्यों ना बाबा विश्वनाथ से आशीर्वाद ले, माँ विंध्यवासिनी से आशीर्वाद ले, देवघर में बाबा वैद्यनाथ से आशीर्वाद ले, बिहटा में विश्वेश्वर नाथ से आशीर्वाद ले और खोरैठा में खोरैठेश्वर नाथ से आशीर्वाद ले, गोरखड़ी में गोरख नाथ से आशीर्वाद लें। तो मतलब ये उन लोगों के पास, उन लोगों के पास बहुत से भक्तगण जाते हैं और वहाँ उनका मनोकामना पूर्ण होता है। उनसे हम सभी की भावना जुड़ी हुई है ताकि हम सभी का जो ये यात्रा है दिव्य और भव्य निकल सके और हमारा भारत जो है सनातनी राष्ट्र बन सके।
तो रामनवमी शोभा यात्रा से रिलेटेड जनता को क्या उपदेश देना चाहते कि उस दिन जनता ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शामिल हो?
आप लोग को मैं ये भी बता देना चाहूँगा कि नौबतपुर में जो शोभा यात्रा निकाली जाती है, इसमें ऐसा नहीं कि नौबतपुर प्रखंड के ही युवा रहते हैं। इसमें पटना जिला के अंतर्गत बिहटा, विक्रम, नौबतपुर और दुल्हिन बाजार, पालीगंज और इस बार तो गया, मसौढ़ी और पटना शहरी क्षेत्र से भी जो है युवा इस यात्रा में उपस्थित रहते हैं। और यही एक मुख्य कारण है कि इस यात्रा में जो है अपार संख्या बढ़ जाती है और बाकी भगवान के ऊपर ये आसरा है कि भीड़ जो एकत्रित होती है उन्हीं के आशीर्वाद से होती है।
धर्म रक्षक संगठन जो कि नौबतपुर का है वो दिन पे दिन बढ़ते जा रहा है और इसका नाम भी काफ़ी तेज़ी से फैलते जा रहा है और इसमें तेज़ी से लोग जुड़ते जा रहे हैं। तो इसका क्या उपदेश है आगे चलकर ये कौन ऐसा ऐसा कार्य है जो करने वाला है?
ये हिंदू संगठन सिर्फ नौबतपुर का ही नहीं, नौबतपुर, विक्रम, बिहटा, दुल्हन और पालीगंज, पूरे भारतवर्ष, बिहार, पटना जिला सभी लोगों का ये हिंदू संगठन है, हिंदू धर्म रक्षक संगठन। और इससे हर जगह कार्य होता है और लगातार हर दिन कार्य होता है। ऐसा मतलब जो भी इससे जुड़े हुए हैं वो लगातार देखते हैं कि हमेशा कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ, कहीं आरती है, कहीं कोई पर्व त्यौहार आता है तो उस समय गरीबों के बीच खाना वितरण या ऐसे भी वितरण, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड या बहुत से धार्मिक जो धर्मांतरण हो रहा है उस पर यह संस्था लगातार काम कर रही है। और उस पर लगभग नौबतपुर का देख लीजिए तो 75% धर्मांतरण भी रुक चुका है। धीरे धीरे हम लोग का ये प्रयास है कि बड़े बड़े कथावाचक जो भी हैं उनका भी आशीर्वाद हम सभी लोगों को लगातार मिल रहा है, क्योंकि ये संगठन कार्य कर रहा है और हर दिन कार्य कर रहा है और लोगों को दिल में ये अभी हर जगह बसा हुआ है। तो इसके जरिए लगातार जितने भी स्वामी जी महाराज हो गए, अभी भी हाल ही में सोनपुर में हम लोग गए हुए थे और सोनपुर के में जो जग हो रहा था वहाँ से स्वामी जी महाराज के द्वारा लगातार टीम को प्रोत्साहित किया गया। तो बाहर के क्षेत्रों में भी, नौबतपुर से बाहर भी टीम अपना प्रभाव हर जगह बना रही है और हर जगह काम कर रही है ये टीम।
तो जैसा कि आपने जाना कि कैसे हिंदू धर्म जो भी इस संगठन से जुड़ना चाहते हैं वो किस तरह से इस संगठन से जुड़ेंगे?
इस संगठन में जुड़ने के लिए कोई ऐसा कोई बड़ी फॉर्मेलिटी नहीं है। वो सदस्य जो है अपना ग्राम का नाम, अपना नाम और अपने कुछ धार्मिक गतिविधियों से वो जुड़ा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कोई बड़ा ही आयोजन करें, आप अपने गांव ग्राम के मंदिर से ही कोई छोटा आयोजन कीजिए, उसमें संगठन की सहभागिता रहेगी और भविष्य में किस तरह धर्म कार्य करना है उसके लिए हमारा संगठन मार्गदर्शन करता है और सहयोग करता है। इसी के यही कारण है कि दिन पर दिन जो युवा सनातनी हैं इस संगठन से जुड़ रहे हैं और हम लोग को भी जो है समय निकाल कर सभी सनातनियों को समय देते हैं। कहीं का भी कार्यक्रम रहे, बिहार में रहे, चाहे बिहार से अदर स्टेट में रहे, हम लोग उपस्थित रहते हैं।
एक व्हाट्सअप नंबर है eight five two one zero four one four eight three, eight five two one zero four one four eight three. इस पर आप व्हाट्सअप करके आप सीधे मतलब हम लोग से संपर्क कर सकते हैं, संगठन के से संपर्क कर सकते हैं और संगठन उसके बाद आपसे संपर्क करेंगे, संगठन के पदाधिकारी आपसे संपर्क करेंगे।
अब एंड किया जाएगा कि लॉन्ग हो जाएगा ना। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं और रामनवमी शोभा यात्रा में आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हुए, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में।